आप सभी को रादे रादे स्वागते मेरी यूटूब चैनल नेहाई स्मार्ट फैमली में और एक निव वीडियो में तो यहाँ देखिए दो आम ले चुके हैं तो आपको पहले वीडियो देखने से ही पता चल गया होगा कि हाँ आज क्या बनने वाला है तो चले आज बताते हैं ये किसका फर्माई से मेरा बेटा सुबह उठा तो बोला ममा मैंगो सिक पिये हुए तो काफी दिन हो गया मैं बोली चलो मैं आज ही बना देती हूँ मेंगो सिक तो हाँ ममा जल्दी जल्दी बना देना क्यूंकि बच्चे बोले और ममा ना करे ऐसा हो सकता है फिर मैं ले ली यहाँ दो आम और उसका सबसे पहले अच्छे से दुलाई कर दी तो यहाँ हम धोने के बाद आराम आराम से छिल्का हटा लेते हैं और आम किसको नहीं पसंद है जब छोटा बच्चा बोल सकता है कि ममा मैंगो सिक पिये बहुत दिन हो गया तो बड़े को तो और अच्छा लगता है तो आम तो सबको पसंद है यह तो राजा है फलो में तो यहाँ देखिए सबका छिल्का आराम आराम से हम हटा लेते हैं और आप मेरे वीडियो को पूरा देखिएगा और फिर पता चलेगा यह बनने के बाद ना कैसा दिखता है टेश्ट तो आपको नहीं पता चलेगा बनाने के बाद ही पता चलेगा तो चलिए सबसे पहले हम छिल्का हटा लेते हैं तो यहां देखिए सब कचिल का हट चुका है अब हम क्या करेंगे इसे कट कर लेंगे तो सारे पीस को अच्छे से कट कर लेना है और बीच में जो गुटली होगा उसे क्या करना है उसे तो कट नहीं करना है तो यहां छोटे छोटे पीस में आम को कट कर लेना है और गुटली क को साइड कर देंगे और देखिएगा आप बीच में ही मेरा बेटा आयेगा और बोलेगा ममा आ आ बना रहे हो मैं इहां बना रही हूं तो यहां देखिए दोनों आप को ऐसे ही छोटे-चोटे टुगडो में कट करेंगे और उसके गुटली को साइड कर आप जो भी मेरे चैनल पर नए हैं मेरे वीडियो को नए नए देख रहे हैं प्लीज मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर लेना बेल आइकन जरूर पेस करना ताकि जो भी वीडियो बनाओ उसका नौटिफिकेशन आपके पास पहुँच जै और आप मेरे वीडियो को आराम से द उसमें आम को डाल देना है, और सारे को नहीं डालना है, जितना हम जैसे ए गलास तक बना सके, उसके अकोरडिंग डालना है, साथी डालना है दूर्ज, और उसके बाद त्वड़े से मीठा चाहिए, तो यहां हम सुगर डाल रहे हैं, उसके बाद क्या करना है अच्छे से ना इसे मिक्सी चला लेना है और पीस लेना है इसे बनाना ना बहुत सिंपल होता है लेकिन टेस्ट भी बहुत अच्छा से आता है तो यहां देखिए यह बन चुका है अब हम क्या करेंगे गलास लेंगे और सारे को ऐसे ही ग्लास में डाल देते हैं चलिए तो दो ग्लास ले लिए दोनों ग्लास में तो यहां हम ले चुके हैं दो ग्लास और दो ग्लास के एकोर्डिंग बना हुआ है एक बार में तो यहां दोनों में डाल लेते हैं उसके बाद हमें क्या डालना है तो आम को नम टुक्रे टुक्रे छोटे छोटे पीसेज में कट किये थी उसे भी डाल लेना है इसे न टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ेगा और यमी भी लगेगा उसके बाद हमें डालना है दोनों गलास में ड्रैप फ्रूट डालना है उसके उपर से और उसके बाद हमें डा कि मैं क्या बताऊं आज का वीडियो मेरा यह रहा मैंगो सिख आपको कैसा लगा अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना और आप भी ऐसे ही मैंगो सिख बनाए गर पे और बच्चे बड़े सब को बिलाए तो चलिए आपसे मिलते हैं नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों